दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को चौदह ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जो कि April महीने के हर एक हफ्ते के अंदर में धमाकेदार डिविडेंड देने वाले हैं। एंड आज की इस वीडियो के अंदर इन्हीं चौदह स्टॉक्स की मैं आप लोगों को पूरी डिटेल्स दूंगा, बताऊंगा किस किस वैल्यू से डिविडेंड देने वाले हैं, साथ ही साथ में बताऊंगा इनका करंट स्टॉक प्राइस क्या चल रहा है एंड डिविडेंड को देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट क्या होने वाली है। तो चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप इस वीडियो को एंड तक देखना एंड कहीं पे भी स्किप मत करना। चलिए दोस्तों, अभी के अभी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बताता हूं आपको कौन से चौदह स्टॉक्स जो कि April महीने के हर एक हफ्ते के अंदर में डिविडेंड देने वाले हैं। चलिए दोस्तों, बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है रेल विकास निगम लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 75.75 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे इंटर्म डिविडेंड अनाउंस किया 1.77 रुपीस पर स्टॉक के हिसाब से। एंड इस डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट होने वाली है सिक्स्थ ऑफ April की होने वाली है एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि सिक्स्थ ऑफ April की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है वेदांता लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 283 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस किया 20.50 रुपीस पर स्टॉक के हिसाब से एंड इस डिविडेंड को भी देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो सिक्स्थ ऑफ April की होने वाली है, बट जो रिकॉर्ड डेट है वो यहाँ पे होने वाली है सेवन्थ ऑफ April की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है स्कैफलर इंडिया लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 2909 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे फाइनल डिविडेंड अनाउंस किया 24 रुपीस पर स्टॉक के हिसाब से एंड इस डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो इलेवेंथ ऑफ April की होने वाली है एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि इलेवेंथ ऑफ April की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है वरुण बेवरेजेस लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 1420 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस किया वन रुपीस पर स्टॉक के हिसाब से एंड इस डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो ट्वेल्थ ऑफ April की होने वाली है एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि ट्वेल्थ ऑफ April की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है एडलवेस फाइनेंशियल सर्विसेज। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 54.55 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे इंटर्म डिविडेंड अनाउंस किया 0.25 रुपीस पर स्टॉक के हिसाब से एंड इस डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो थर्टीन्थ ऑफ April की होने वाली है एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि थर्टीन्थ ऑफ April की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है good luck India limited. Company का करंट स्टॉक प्राइस 417 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस किया टू रुपीस पर स्टॉक के हिसाब से एंड इस डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट होने वाली है थर्टीन्थ ऑफ April की होने वाली है एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो होने वाली है फोर्टीन्थ ऑफ April की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है Dhampur sugar mills limited. Company का करंट स्टॉक प्राइस 231 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे स्पेशल डिविडेंड अनाउंस किया वन रुपीस पर स्टॉक के हिसाब से, साथ ही साथ में इंटर्म डिविडेंड अनाउंस किया फाइव रुपीस पर स्टॉक के हिसाब से। टोटल कंपनी ने यहाँ पे सिक्स रुपीस पर स्टॉक के हिसाब से डिविडेंड अनाउंस किया है एंड इस डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो एटीन्थ ऑफ April की होने वाली है एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि एटीन्थ ऑफ April की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है हुटामाकी इंडिया लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 193 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस किया टू रुपीस पर स्टॉक के हिसाब से एंड इस डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो ट्वेंटी ऑफ April की होने वाली है एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि ट्वेंटी ऑफ April की।
अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है नेस्ले इंडिया लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 19,700 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस किया सेवेंटी फाइव रुपीस पर स्टॉक के हिसाब से एंड इस डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ April की होने वाली है एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ April की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है वेसुवियस इंडिया लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 1626 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस किया eight point two five rupees पर स्टॉक के हिसाब से एंड इस डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो ट्वेंटी सिक्स ऑफ April की होने वाली है एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि ट्वेंटी सिक्स ऑफ April की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है एबीबी इंडिया लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 3382 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस किया five point five zero rupees पर स्टॉक के हिसाब से एंड इस डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ April की होने वाली है एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ April की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है के एस बी लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 2180 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे फाइनल डिविडेंड अनाउंस किया है पंद्रह रुपए पर स्टॉक के हिसाब से एंड इस डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो ट्वेंटी एट्थ ऑफ April की होने वाली है एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि ट्वेंटी एट्थ ऑफ April की। चलिए दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है सनोफी इंडिया लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 5800 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे फाइनल डिविडेंड अनाउंस किया 194 रुपीस पर स्टॉक के हिसाब से एंड साथ ही साथ में स्पेशल डिविडेंड अनाउंस किया 183 रुपीस पर स्टॉक के हिसाब से। तो टोटल कंपनी ने 377 रुपीस का डिविडेंड अनाउंस किया एक स्टॉक के ऊपर में एंड इस डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो ट्वेंटी एट्थ ऑफ April की होने वाली है एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो होने वाली है ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ April की। तो अब अगर आपको इस स्टॉक को या फिर और किसी भी स्टॉक को परचेस करना है ताकि यहाँ पे आपको उसके डिविडेंड का बेनिफिट मिल पाए, तो आपको इन स्टॉक्स को उनकी एक्स डेट से पहले पहले परचेस करना होगा। एंड दोस्तों आज की वीडियो के अंदर इतना यही चौदह स्टॉक्स थे जो कि April के हर एक हफ्ते के अंदर में डिविडेंड देने जा रहे हैं। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Finomedia के अंदर आपको ऐसी स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.